Hello guys, welcome back to Jetlap Tech Tips. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं मदरबोर्ड्स को। तो गाइस जैसा कि आप सबको पता है कि intel 12 जनरेशन जो है वो काफी टाइम से आप लोग की फेवरेट रही है जब से वो लॉन्च हुई है, और AMD जो उसका एक काफी फेवरेट काउंटर पार्ट रहा है पिछले इतने टाइम से, 12 जनरेशन ने AMD की 5000 सीरीज को एक्चुअली में फेल करके रखा हुआ है। जहां तक कि परफॉर्मेंसेस और प्राइसिंग की बात करें, 12 जनरेशन इस टाइम काफी ज्यादा आगे है। कि जब आप intel बेस्ड कोई pc build करने की सोचते हो तो एक ऐसा पॉइंट है जो है मदरबोर्ड्स, वो आपको सोचने पे मजबूर कर देता है कि यार कौन सा मदरबोर्ड चूज किया जाए। तो इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं 5 ऐसे मदरबोर्ड्स जो अगर आपका बजट 20,000 रुपए से कम है आप आंख बंद कर कर भी चूज कर सकते हैं। ऐसे मदरबोर्ड्स होंगे जो लोग बजट एंड में भी ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं 10,000 से नीचे भी, और जिनका थोड़ा मिड रेंज का मदरबोर्ड लेने का प्लान है B660 type, उसके भी हम लोग इसमें कवर करने वाले हैं। और वीडियो को पूरा एंड तक देखना गाइज, क्योंकि एंड में मैं एक बोनस मदरबोर्ड बताऊंगा जो हम जैसे क्रिएटर्स के लिए है, जो क्रिएटिविटी का काम करते हैं, प्रोडक्टिविटी का काम करते हैं, उनको फालतू RGB का टशन नहीं चाहिए। तो एंड तक देखना मत भूलना गाइस। गाइस अगर चैनल पर नए आए हो और आप लोग को ऐसे ही पीसी टेक रिलेटेड चीजें देखना पसंद है, मदरबोर्ड्स और सीपीयूज और पीसी टेक इंडस्ट्री की न्यूज आपको इंटरेस्ट करती है, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और लाइक करके जरूर आएगा गाइस इस वीडियो को, ताकि हमारा इस वीडियो का जो लाइक है वो पूरा हो सके और इस वीडियो की रीच ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। स्टार्टिंग फ्रॉम the basics, हम लोग यहाँ पर कुछ ऐसे मदरबोर्ड्स कवर करेंगे जो आपके बजट प्रोसेसर्स के लिए भी होंगे, जैसे कि आपका Intel 12 generation i3 versions हो गए, या इनफैक्ट अगर आप i5 के साथ भी कोई बजट मदरबोर्ड लेना चाहते हैं जो 10,000 से नीचे के ऑप्शंस हो, उसको भी कवर करेंगे। तो सबसे पहले दो ऐसे मदरबोर्ड्स हैं जो H610 में आपको देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले जो मदरबोर्ड होगा वो होगा MSI की तरफ से आने वाला MSI Pro H610 MG D4 motherboard, मतलब कि DDR4 compatibility वाला ये मदरबोर्ड है। तो गाइस जैसे कि आप सबको पता है कि ये जो मदरबोर्ड है MSI की प्रीमियम ब्रांडिंग के साथ आता है, और चूंकि बिल्कुल एंट्री लेवल मदरबोर्ड है तो इसमें आपको VRM और हीट सिंक्स सारे बेसिक और एवरेज लेवल की ही देखने को मिलेगी। अब H610 boards जो हैं वो थोड़े से नेगेटिव लाइट में इसलिए आते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल क्योंकि वो बहुत लोअर बिल्ड क्वालिटी के होते हैं और उनमें सिर्फ दो ही आपको डिम स्लॉट्स देखने को मिलेंगे। मतलब फ्यूचर में अगर आप कल को रैम एक्सपेंड करना चाहें अपनी, जो अगर आपने फॉर एग्जांपल 8-8 GB की रैम लगा रखी है, आप कल को और बढ़ाना चाहते हो उसको, तो उसके लिए आपके पास कोई और स्लॉट नहीं है, आपको 16 GB के पेयर के साथ ही जाना पड़ेगा, and that is kind of a disadvantage. Futuristic approach के हिसाब से ये H610 motherboards comfortable to use with नहीं हो सकते। हाल ये जो MSI Pro H610 MG motherboard है, इसमें आपको दो डिम स्लॉट्स जैसे कि मैंने बताया वो तो देखने को मिलेंगे ही। इसके अलावा एक M.2 slot देखने को मिल जाएगा। और एक खास बात है गाइस इसमें कि आपको PCI 4.0 का X16 slot मिलेगा, जो एक्चुअली में एक स्टील आर्मर्ड स्लॉट है।
जो कि काफी अच्छी प्रीमियम बात है इस बजट के मदरबोर्ड के लिए। तो अगर इसकी यूएसबी कनेक्टिविटी और पोर्ट्स की बात करें तो 6 यूएसबी पोर्ट्स इसमें आपको इजीली देखने को मिल जाएंगे, जो कि आपके मल्टीपल कनेक्टिविटी डिवाइसेस के लिए इजीली यूज हो सकते हैं। कल को आप कोई ऑडियो डिवाइस या कोई हेडफोन्स या कुछ भी माइक टाइप या वेबकैम लगाएं तो उसमें ये सब चीजें यूज हो सकती हैं। जितने ज्यादा पोर्ट्स हों उतना ही अच्छा है। इसके अलावा अगर डिस्प्ले पोर्ट्स की बात करें तो एक डीपी पोर्ट, एक HDMI port और एक VGA port आपको तीनों इसमें देखने को मिल जाएंगे। इसके प्राइसिंग की बात करें तो आपको अराउंड 7200 रुपीज का मार्केट में देखने को मिल जाएगा। हालांकि इस मदरबोर्ड में कुछ ऐसी चीजें हैं जो मिसिंग है, जो हमारे अगले मदरबोर्ड में आपको देखने को मिल जाएंगी। तो गाइस ये जो मदरबोर्ड है ये है Asus Prime H610 ME D4 motherboard. ये बिल्कुल MSI वाले मदरबोर्ड की तरह ही है, बट कुछ एडेड फीचर्स हैं इसमें, जैसे कि आपको दो M.2 slots इसमें देखने को मिल जाएंगे और इसके अलावा आपको इसमें एक RGB header भी देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा PCI X16 का जो 4.0 वाला स्लॉट है वो तो इसमें है ही, और एक और PCI X16 का 3.0 वाला स्लॉट भी इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। कि VRM और हीट सिंक्स की बात करें तो सब कुछ एवरेज ही है जैसे H610 motherboards का होता है। अब क्योंकि Asus की ब्रांडिंग है तो उसमें कुछ बेटर BIOS versions आपको देखने को मिल जाएंगे। ऐसा नहीं है कि MSI के घटिया हैं, but we are much more comfortable with Asus के BIOS, तो that is what I would recommend. इसके अलावा अगर इसके प्राइसिंग की बात करें तो अराउंड 7300, सिर्फ 100 रुपए और महंगा है ये MSI वाले से। उसके अंदर आपको काफी सारे एडेड फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो अगर 10,000 से नीचे कोई मदरबोर्ड मैं आपको रेकमेंड करूंगा तो Asus Prime H610 ME D4 motherboard हो सकता है। ये तो हम लोगों ने बात कर ली H610 motherboards की, जिसमें एवरेज फीचर्स ही देखने को मिलते हैं। बट जब आप थोड़ा सा और पैसा खर्च करते हो तो कुछ एडेड फीचर्स भी आपको देखने को मिलते हैं। मतलब जैसे कि आपकी बेटर VRMs हो जाती हैं, M.2 slots heat sink वाली आनी शुरू हो जाती हैं, मल्टीपल PCI slots देखने को मिल जाते हैं, मल्टीपल पोर्ट्स मिल जाते हैं कनेक्टिविटी के लिए। तो ऐसे ही जब आप B660 boards में जाते हो उसमें भी बहुत सारे बूफे आपको देखने को मिलेगा। स्टार्टिंग फ्रॉम 10-11 हजार रुपए से लेकर 25-30 हजार रुपए के B660 boards आते हैं। बट आपको कौन सा चूज करना है जिसमें ज्यादा खर्चा भी ना हो और आपको उसमें परफॉर्मेंसेस भी मिल जाए, वो मैं अब आपको बताता हूँ। B660 में वैसे तो आइडियली गीगाबाइट के DS3H models हैं, बट मैं उनको रेकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि बहुत ज्यादा ही एंट्री लेवल है। हालांकि अगर आपका बजट बहुत ज्यादा टाइट है और आप एक वाईफाई मदरबोर्ड के साथ जाना चाहते हो B660 के, तो आप गीगाबाइट DS3H AX model को जरूर कंसिडर कर सकते हो। आपको 12-12,500 की रेंज में एक वाईफाई मदरबोर्ड देखने को मिल जाएगा, but quality is a bit average. मैं आपको बोलूंगा कि आप उससे बेटर है कि आप थोड़ा सा और पैसा खर्च करो, 1000-1500 रुपए, और आप एक MSI Pro B660 MA D4 motherboard के साथ जाओ, जो कि एक्चुअली में आपके B660 motherboards का बजट में काफी अच्छा चॉइस है। इस मदरबोर्ड में आपको 4 DIN slots देखने को मिलते ही हैं, जो आप ओवरक्लॉकेबल मेमोरी के साथ भी आते हैं, जिसमें 4800 मेगाहर्ट्ज तक की मेमोरी को क्लॉक कर सकते हो। PCI X16 के दो स्लॉट्स देखने को मिलते हैं, M.2 slots भी दो देखने को मिल जाएंगे, जिसमें से एक स्लॉट आपको with a proper heat sink देखने को मिलेगा। आपको अगर USB connectivity की बात करें तो USB type A के 6 पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि एज अ क्रिएटर या फिर आप कोई मल्टीपल, जैसे कि मैंने बताया, डिवाइसेस कनेक्ट करते हैं, आपके काफी ज्यादा काम आ सकता है। अगर डिस्प्ले पोर्ट्स की बात करें तो इसमें आपको 2 DP port और 2 HDMI ports ही देखने को मिलेंगे, किसी भी तरह का कोई VGA support देखने को नहीं मिलेगा गाइस इसमें। तो अगर लैन कनेक्टिविटी की बात करें तो 2.5 गीगाहर्ट्ज का लैन पोर्ट इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। जो मदरबोर्ड है गाइस ये बिल्कुल कंप्लीट ब्लैक डिजाइन के साथ आता है। इसकी जो VRM heat sinks है वो भी बिल्कुल एवरेज से थोड़ी बेटर है, आपको एक अच्छा कलर कॉम्बिनेशन ब्लैक का देखने को मिलेगा उसमें। अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो अराउंड 13-13,500 रुपए की रेंज में आपको एक अच्छा खासा MSI का ये मदरबोर्ड देखने को मिल जाएगा। अब हम लोग चलते हैं थोड़े से और हायर एंड मदरबोर्ड्स की तरफ, जिसमें आप अपने i5 12600K जैसे या 12700 जैसे प्रोसेसर्स को भी पेयर कर सकते हैं। इनफैक्ट आप कर तो i9 भी सकते हैं, बट वो रिकमेंडेड नहीं है, उसके लिए Z690 boards लो तभी बेटर है। तो गाइस ये जो मदरबोर्ड्स हैं ये आपके ओवरक्लॉकेबल मदरबोर्ड्स हैं, इसमें आप रैम ओवरक्लॉक कर सकते हो। बाकी अगर कल को आप प्रोसेसर ओवरक्लॉकिंग चाहें तो इसमें वो पॉसिबल नहीं है। बात करें नेक्स्ट मदरबोर्ड की तो वो होगा Asus TUF Gaming B660M plus D4। तो गाइस ये एक माइक्रो ATX motherboard है, मतलब कि आपके एवरेज जो मदरबोर्ड होता है उससे थोड़ा छोटे साइज का मदरबोर्ड है। और अगर कलर कॉम्बिनेशन की बात करें तो Asus की जो टफ ब्रांडिंग है उसका ऑरेंज और ब्लैक कॉम्बिनेशन के साथ आपको ये देखने को मिलेगा। इसके अलावा गाइज इसकी जो मिलिट्री ग्रेड टफ कंपोनेंट्स हैं वो इसको ड्यूरेबल बनाते हैं फॉर लॉन्गर यूजेज। इसके VRM design की बात करें तो प्रीमियम VRM design इसमें आपको देखने को मिलेगा, जो कि बेटर पावर स्टेज के साथ आता है। अगर रैम स्लॉट्स की बात करें तो 4 डिम स्लॉट्स इसमें देखने को मिलेंगे, जो कि बहुत बढ़िया 5333 मेगाहर्ट्ज तक की रैम ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं। और अगर M.2 slots की बात करें तो 2 M.2 slots with proper heat sinks आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद गाइस जो PCI connectivity, जिसमें आप अपने ग्राफिक कार्ड या साउंड कार्ड या वीडियो कार्ड जो भी आप लगा सकते हैं, इसमें 2 PCI X16 के स्लॉट्स देखने को मिल जाएंगे, जिसमें एक PCI 5.0 रहेगा और एक PCI 3.0 रहेगा। और जो 5.0 वाला होगा वो proper steel armoured PCI slot होगा, जो कि काफी अच्छी चीज है। और कल को अगर आप कोई ऐसा ग्राफिक कार्ड लगाएं PCI 5 support के साथ आए तो ये मदरबोर्ड आपके काम में आ सकता है। एक तरह से आप इसको फ्यूचर प्रूफ मदरबोर्ड भी कह सकते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं गाइस, इस मदरबोर्ड में आपको ARGB headers और RGB headers की भी कोई कमी नहीं देखने को मिलेगी। 3 ARGB header और एक RGB strip header आपको इसमें देखने को मिलेगा। इसके अलावा 7.1 चैनल ऑडियो देखने को मिलेगी। और USB connectivity की बात करें तो 7 USB type A और एक USB type C port देखने को मिलेगा। इसमें आपको एक थंडरबोल्ट हेडर भी मदरबोर्ड के ऊपर देखने को मिल जाएगा, जो कि काफी सारे लोग आजकल यूज करते हैं फॉर बेटर स्पीड्स। तो ये जो मदरबोर्ड है गाइस, ये दो वर्जन्स में आता है। एक तो नॉन वाईफाई वर्जन है जो आपको अराउंड 16,500 के करीब देखने को मिलेगा, और एक जो वाईफाई वर्जन है वो अराउंड 18 18.5 की रेंज में आपको मार्केट में देखने को मिल जाएगा। इसके बाद गाइस जो मदरबोर्ड है वो ऐसा सा ही कुछ performance वाला मदरबोर्ड है, वो होगा MSI Mag B660M Mortar motherboard. तो गाइस ये वाला मदरबोर्ड भी दोनों वाईफाई और नॉन वाईफाई वर्जन्स में आता है। हालांकि मैं इसको Asus tough gaming वाले मदरबोर्ड से थोड़ा सा नीचे रेट करूंगा क्योंकि इसमें कोई भी थंडरबोल्ट पोर्ट देखने को नहीं मिलेगा, ARGB header भी देखने को नहीं मिलेगा, बट इसमें आपको कुछ ज्यादा USB ports देखने को मिल जाएंगे जो होंगे अराउंड 8। इसके अलावा अगर इसमें मेमोरी ओवरक्लॉकिंग की बात करें तो 4800 मेगाहर्ट्ज तक की ही मेमोरी आप इसमें सपोर्ट कर सकते हैं। आपको एक RGB header और एक RGB strip header देखने को मिल जाएगा जो कि जस्ट एप्ट है। हालांकि ये जो मदरबोर्ड है ये स्टील आर्मर टाइप डिजाइन के साथ आता है, मतलब आप व्हाइट और ब्लैक का कॉम्बिनेशन ले सकते हो इसमें, और इसमें प्योर ब्लैक वाला फेस भी आता है जो आपकी अपनी चॉइस है जिसके हिसाब से आप चूज कर सकते हो। ये वाला मदरबोर्ड भी एक माइक्रो ATX motherboard है। अगर इसके प्राइसिंग की बात करें तो अराउंड 17,500 की रेंज में आपको ये वाईफाई मॉडल और 16,000 की रेंज में नॉन वाईफाई मॉडल। ये तो 20,000 से नीचे के कुछ मदरबोर्ड्स थे जो आप अपने i3, i5 या इनफैक्ट i7 के साथ कंपैटिबल कर सकते हो। हालांकि एक ऐसा मदरबोर्ड है जो मैंने बताया था, जो बोनस मदरबोर्ड है हमारी तरफ से, जो हम आपको सजेस्ट जरूर करेंगे अगर आप एक क्रिएटर है, कंटेंट क्रिएटर है हमारी तरह, तो उसके लिए Asus की तरफ से Asus Pro Art B660 Creator D4 motherboard आता है। स्पेसिफिकली क्रिएटर्स को ध्यान में रख के बनाया गया है। काफी सिंपल और बेसिक थीम के साथ आने वाला एक ब्लैक कलर में प्रॉपर मदरबोर्ड है। इसके रैम सपोर्ट की बात करें तो 4 डिम स्लॉट्स तो इसमें है ही, आप इसमें अच्छी खासी रैम सपोर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा गाइज ये जो मदरबोर्ड है इसमें फीचर्स के ऊपर कुछ खास ख्याल दिया गया है। सबसे पहले तो गाइज इस मदरबोर्ड में किसी भी तरह की स्पीड की कोई कमी नहीं है। अगर आपको तेजी वाला काम चाहिए, मतलब आपको कुछ ऐसे कंपोनेंट्स आप यूज कर रहे हो जिसमें आपको स्पीड के साथ कंपैटिबिलिटी अच्छी हो, तो इस मदरबोर्ड में आपको 3 M.2 NVMe slots देखने को मिल जाएंगे, जो कि एक्चुअली में हीट सिंक भी है। इसके अलावा गाइज अगर स्पीड की बात चल ही रही है तो इसमें आपको Thunderbolt 4 support भी देखने को मिल जाएगा, जो कि एक्चुअली में it makes your PC much more faster as compare to other ports. इसके अलावा अगर USB port compatibility की बात करें तो 8 टाइप A ports हैं और एक टाइप C USB port देखने को मिल जाएगा। तो कल को आप, जैसे कि हम क्रिएटर्स लोग होते हैं, हमें अलग अलग डिवाइसेस कनेक्ट करनी पड़ती हैं। We have multiple hard disk, external hard disk, headphone, audio, video, कोई वेबकैम भी है हमें कनेक्ट करना है तो उसमें USB port compatibility होनी चाहिए। और कल को अगर मैं अपना फोन भी कनेक्ट करता हूं या मुझे कुछ फाइल ट्रांसफर करनी है तो टाइप सी कनेक्टिविटी भी आपको इस मदरबोर्ड में देखने को मिल जाएगी। इसमें आपको ऑडियो की भी किसी भी तरह की कोई कमी नहीं है, 5 ऑडियो जैक्स देखने को मिल जाएंगे। और अगर PCI connectivity की बात करें तो PCI 5.0 X16 का एक स्टील आर्मर्ड स्लॉट देखने को मिल जाएगा, जो कि एक्चुअली में जैसे कि मैंने पहले बताया it is suppose to be future proof. अगर कल को कोई भी ग्राफिक कार्ड या कोई ऐसा कंपोनेंट आता है जो PCI 5 connectivity मांगे तो इस मदरबोर्ड में वो है। इसमें आपको 2.5 गीगाहर्ट्ज और 1 गीगाहर्ट्ज की 2 ईथरनेट कनेक्टिविटी भी देखने को मिल जाएंगी। मे बी कल को अगर आप कोई नेस्टिंग का काम करो तो उसमें ये एक आपके काम आ सकती है। एंड लास्टली अगर इसके प्राइस की बात करें तो अराउंड 23,000 रुपीज का करंटली आपको ये इंडियन मार्केट में देखने को मिल जाएगा। एंड अगर आप एक क्रिएटर हैं, आपको कोई फालतू टशन नहीं चाहिए RGB का, तो this is the best and the right choice for you.
तो गाइस ये थे कुछ मदरबोर्ड जो मैं आपको सजेस्ट करूंगा अगर आप एक बजट या मिड रेंज pc build करने की कोशिश कर रहे हो, 50-60 हजार से लेकर अगर लाख रुपए तक का भी pc build कर रहे हो तो ये मदरबोर्ड आपके लिए बेस्ट चॉइस हो सकते हैं। Thank you so much guys for watching this video. अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करके जरूर जाना। मैं रजत द्विवेदी और आप लोग देख रहे हैं jetlap tech tips. मैं आपसे मिलता हूं अगली वीडियो में।